हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो? आज क्लास ट्वेल्थ की political science का बच्चों chapter number two, book number two, जिसका नाम है बच्चों एक दल का प्रभुत्व का दौर। इसके पार्ट नंबर टू को डिस्कस करेंगे। पार्ट नंबर वन का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखे, जो भी स्टूडेंट पार्ट नंबर वन नहीं देखे पहले उसे देखे। आज हम लोग स्टार्ट करेंगे बच्चों पार्ट नंबर टू का क्वेश्चन नंबर फिफ्थ से, जिसमें लिखा हुआ बच्चों हिंदुस्तान टाइम्स ने लिखा था। पहली बार जब भारत में बच्चों जब आम चुनाव हो रहा था 1952 में, लिखा बच्चों हिंदुस्तान टाइम्स ने लिखा है, यह बात हर जगह मानी जा रही है कि भारतीय जनता ने विश्व के इतिहास में लोकतंत्र के सबसे बड़े बखूबी का इंजाम दिया। क्योंकि भारत में बच्चों उस टाइम जितने सारे जो लोग पढ़े लिखे थे, जितने सारे बच्चों जो उम्मीदवार थे, जो वोट देने के लायक थे, उसमें से मात्र बच्चों पंद्रह परसेंट ऐसे उम्मीदवार थे जिस जो क्या थे, पढ़े लिखे थे। फिर भी भारत में क्या हो गया था बच्चों, लोकतंत्र क्या हो गया था, सक्सेस हो गया था, जिसके कारण से यह बोला जा रहा है, यह बात हर जगह मानी जा रही थी कि भारतीय जनता ने, भारतीय जनता बच्चों जो पढ़े लिखे बहुत कम थे, क्योंकि बच्चों सत्रह करोड़ जनता ऐसी थी जो वोट देने के लायक थे, जिसमें से मात्र पंद्रह परसेंट ऐसे बच्चों जो मत मतदाता थे जो क्या लिखे थे बच्चों, पढ़े लिखे थे। इसीलिए बोलना चाह रहा भारतीय जनता ने विश्व के इतिहास में लोकतंत्र के सबसे बड़े बखूबी का क्या किया, इंजाम दिए। नेक्स्ट पॉइंट बच्चों, पहले मतपत्र पे हर उम्मीदवार का नाम और चुनाव चिन्ह अंकित किया जाता था। पहले के समय में बच्चों स्टार्टिंग में जब आम चुनाव हुआ था 1952 में, उस समय क्या हुआ था बच्चों, जो भी मतपत्र था हर उम्मीदवार का उस पे नाम था और साथ साथ क्या था बच्चों, चुनाव चिन्ह उस पर अंकित किया जाता था। पहले मतपत्र पे क्या था बच्चों, हर उम्मीदवार का नाम था और नाम के साथ जो भी उसका चुनाव चिन्ह था वह चुनाव चिन्ह उस पर क्या किया था, अंकित किया गया था। यह सिलसिला बच्चों 40 सालों तक चला था। जिस तरीके से बच्चों पहले जो मतपत्र पे हर उम्मीदवार का नाम और चुनाव चिन्ह जो अंकित किया था, यह सिलसिला बच्चों कितने सालों तक चला, 40 सालों तक चला। फिर 1990 के दशक के अंत में, अंत का मतलब हुआ बच्चों एक्चुअल अगर डेट पूछेगा तो 1999, एक्चुअल अगर डेट पूछेगा आपसे तो बच्चों 1999, क्योंकि 1999 का मतलब हुआ 1990 के दशक, दशक का मतलब 10 साल होता है बच्चों, तो दशक के अंत में, अंत का मतलब 1990 से लेकर क्या हो जाएगा बच्चों 2000, लेकिन अंत में बोला होगा तो क्या होगा 1999। तो आपको एक्चुअल डेट याद करना बच्चों 1999, या इसी को ऐसे लिख सकते हैं 1990 के दशक के अंत में। दोनों का मीनिंग बच्चों क्या है, सेम है। ईवीएम आया, ईवीएम का मतलब होता है बच्चों इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, जो सबसे पहले भारत में आया था बच्चों किस राज्य में आया था? अगर राज्य के नाम पूछता कि भारत में सबसे पहले बच्चों जो ईवीएम जो मशीन से किस राज्य में क्या हुआ था, वोट हुआ था, वो आंसर हो जाएगा बच्चों केरल राज्य में हुआ था। किस राज्य में हुआ था बच्चों, केरल राज्य में सबसे पहली बार क्या हुआ था, जो इंसान जो लोग जो वोट दिए थे बच्चों वह क्या दिए थे, ईवीएम मशीन से केरल राज्य में दिए थे, क्योंकि केरल बच्चों भारत का एक ऐसा राज्य है जो सबसे ज़्यादा क्या है, पढ़ा लिखा है। तो भारत में जो ईवीएम आई थी बच्चों, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, जो भारत में कौन से पहली बार कौन से राज्य में आई थी बच्चों, केरल राज्य में आई थी। इसको भी क्या करना आपको ध्यान रखना है। और उसके बाद पूरे देश में फैल गया, बोलना चाह रहा उसके बाद बच्चों पूरे देश में क्या हो गया, फैल गया।
ध्यान रखना बच्चों 2004 तक 2004 तक बच्चों पूरे देश में क्या हो गया, ईवीएम मशीन जो था वो फैल गया। तो ध्यान रखना 1990 के दशक के अंत में ईवीएम मशीन आया था और 2004 में बच्चों पूरे देश मतलब पूरे भारत में क्या हो गया, फैल गया। लेकिन स्टार्टिंग में जो आया था बच्चों केरल राज्य में आया था ईवीएम मशीन। ईवीएम का अगर फुल फॉर्म पूछेगा तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। और जबकि बच्चों 2004 में पूरे भारत में क्या हो गया, ईवीएम मशीन फैल गई थी। फैल गई मतलब 2004 तक बच्चों भारत में जितने सारे जो विधानसभा या लोकसभा का जो चुनाव हुआ था या लोकल गवर्नमेंट का जो चुनाव होता था, उस समय 2004 तक बच्चों सभी जो चुनाव में क्या हो, ईवीएम मशीन का यूज होने लगा। लेकिन पहली बार जो आया था बच्चों 1999 में किस राज्य में आया था, तो इसका आंसर था केरल राज्य में आया था। लेकिन 2004 तक बच्चों भारत में पूरे राज्य में क्या होगा, जो लोकल गवर्नमेंट का अगर चुनाव हो, लोकसभा का हो या विधानसभा का हो, उसमें सारे में क्या स्टार्ट होने लगा बच्चों, ईवीएम मशीन का यूज होने लगा। तो स्टार्टिंग ध्यान रखना बच्चों उन्नीस सौ निन्यानवे में पहली बार किस राज्य में हुआ, तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों केरल राज्य में। लेकिन 2004 तक बच्चों पूरे भारत में क्या हो गया, नंबर सिक्स में बच्चों गिवन है, कांग्रेस को देखते ही लगता था कि यह पार्टी जीती हुई है, इसके पीछे का क्या क्या कारण है। कांग्रेस बच्चों बोलना चाह रहा, कांग्रेस को देखते ही लगता था कि यह जो पार्टी है बच्चों इसके पीछे यह पार्टी जीती हुई है। कांग्रेस को देखते ही लगता था कि बच्चों कि यह जो पार्टी है जीती हुई है, इसके पीछे का क्या क्या कारण है, सभी कारण को क्या करना इसमें पूछ रहा। तो सभी कारण को क्या करेंगे बच्चों, बारी बारी से हम लोग डिस्कस करेंगे। कारण था बच्चों आज़ादी में सबसे बड़ी भूमिका कांग्रेस निभाई थी। बोलना चाह रहा बच्चों आज़ाद जो भारत जो आज़ाद हुआ, इस आज़ादी में सबसे बड़ी जो भूमिका जो निभाई है बच्चों कांग्रेस के नेता लोग निभाए। इसीलिए बोलना चाह रहा है आज़ादी में बच्चों सबसे बड़ी जो भूमिका है कांग्रेस निभाई थी। आज़ादी में बच्चों सबसे बड़ी जो भूमिका निभाई है कांग्रेस के जितने सारे जो नेता है बच्चों वह क्या की है, आज़ादी में सबसे बड़ी भूमिका निभाई। पहला कारण। दूसरा बच्चों इसका लोक प्रचलित नाम कांग्रेस पार्टी के स्वाधीनता संग्राम की विरासत हासिल है। बोलना चाह रहा बच्चों जो भारत को जो आज़ादी मिला है, आज़ादी किसके वजह से मिला, कांग्रेस पार्टी की वजह से मिला हुआ, जिसके कारण से कांग्रेस को देखते ही लोगों को लगता था कांग्रेस पार्टी ही क्या करेगी, जीतेगी। तीसरा पॉइंट ध्यान रखना, जवाहरलाल नेहरू भारतीय राजनीतिक के सबसे बड़े करिश्माई और क्या थे बच्चों, लोकप्रिय नेता थे। बोलना चाह रहा जो जवाहरलाल जो नेहरू जो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री बने थे, वे क्या थे, भारतीय राजनीति के सबसे बड़े बच्चों करिश्माई और क्या थे, लोकप्रिय। लोकप्रिय का मतलब फेमस नेता थे। में बच्चों लोगों को लगता था यह पार्टी क्या है, जीती हुई। इतने सारे कारण को क्या करना आपको बताना पड़ेगा बच्चों। इतने सारे कारण है जो लोगों को लगता था बच्चों जो कांग्रेस पार्टी क्या है, जीती हुई है। नंबर सेवेंथ बच्चों गिवन है, पहले तीन चुनाव में कांग्रेस का प्रभुत्व के बारे में बताना। पहले तीन चुनाव में बच्चों जो कांग्रेस थी बहुत भारी ब-, बहुत भारी मतों से उसके विजयी हुई थी, उसके पीछे का क्या करना बच्चों कारण बताना। वही बोला चाहे पहले तीन चुनाव में कांग्रेस का जो प्रभुत्व है उस प्रभुत्व के बारे में क्या करना आपको बताना है। जो चुनाव होता 1952 में, 1957 में, 1962 में बच्चों जितने सारा जो चुनाव हुआ था जिसमें से कांग्रेस का थी भारी बहुमत से जीत हुई थी, इसके बारे में क्या करना इस क्वेश्चन में बताना है।
आंसर को क्या करना बच्चों, बारीकी से समझना। पहले चुनाव में कांग्रेस पार्टी की भारी भरकम जीत हुई थी। पहला जो चुनाव हुआ था बच्चों 1952 में, इसमें से कांग्रेस को क्या हुई थी बच्चों, भारी भरकम से क्या हुई थी, जीत हुई थी। टोटल जो उस समय लोकसभा में जो सीट था बच्चों 489 थी, जिसमें से कांग्रेस को जो मिली थी बच्चों कितनी सीट मिली थी, 364 मिली थी। कितनी सीट मिली थी? पहला जो चुनाव हुआ था बच्चों आम चुनाव, जिसमें से लोकसभा का जो सीट था बच्चों 489 थी, जिसमें कांग्रेस को जो मिली थी बच्चों 364 मिली थी। तो वही बात यहाँ लिखना चाह रहा, पहले चुनाव में कांग्रेस कांग्रेस पार्टी की भारी भरकम से जीत हुई। इसके पीछे का रीजन क्या बच्चों, 489 टोटल सीट थी, जिसमें से फोर थ्री सिक्सटी फोर किसको मिली थी बच्चों, वह मिली थी कांग्रेस पार्टी को, जिसलिए जिसके कारण से बोला जा रहा है पहले चुनाव में कांग्रेस पार्टी की भारी भरकम से जीत हुई। लोकसभा के पहले चुनाव में बच्चों 489 सीटों में 364 जो सीट थी बच्चों किसको मिली थी, कांग्रेस पार्टी की हासिल हुई थी। वहीं दूसरा जो पार्टी थी बच्चों भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी जो दूसरे नंबर पे थी, उसको जो सीट मिला था बच्चों 16 सीट ही प्राप्त हुआ था। कांग्रेस की लोकसभा के साथ साथ बच्चों विधानसभा में भारी भरकम जीत हुई। तो बोलना चाह रहा बच्चों लोकसभा का मतलब हुआ कि बच्चों प्रधानमंत्री बनने के लिए क्या होता, लोकसभा का चुनाव होता, जबकि बच्चों विधानसभा क्या होता है बच्चों, विधानसभा किसी भी राज्य में मुख्यमंत्री बनने के लिए क्या होता है, विधानसभा का चुनाव होता है। तो वही बोलना चाह रहे कि दूसरे नंबर के जो पार्टी थी उस पार्टी के नाम को ध्यान भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, जो पहला आम चुनाव हुआ था बच्चों उसमें से कितना सीट मिला था, मात्र सोलह सीट मिला था, जो कि दूसरे नंबर की पार्टी थी। और फर्स्ट नंबर पर कौन थी बच्चों, कांग्रेस थी, जिसको सीट था बच्चों फर्स्ट नंबर पर कौन सी पार्टी थी तो ध्यान रखना कांग्रेस पार्टी थी, जो लोकसभा में जो टोटल जो सीट का संख्या 489 थी, जिसमें से कांग्रेस को जो मिली थी बच्चों 364 मिली थी। और दूसरे नंबर की पार्टी के नाम आपको ध्यान रखना भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, जो कि उसको जो सीट मिला था बच्चों 16 सीट मिला था। इसीलिए बोलना चाह रहा कांग्रेस को लोकसभा मतलब प्रधानमंत्री बनने के साथ साथ बच्चों किसी भी राज्य में जो विधानसभा का जो चुनाव होता है किसके लिए होता है बच्चों, मुख्यमंत्री बनने के लिए होता। दोनों में क्या होता, भारी भरकम से क्या होती बच्चों, कांग्रेस की क्या हुई थी, जीत हुई थी। लोकसभा के साथ साथ मतलब भारत के प्रधानमंत्री बनने के लिए या किसी भी राज्य में बच्चों मुख्यमंत्री बनने के लिए जो लोकसभा का चुनाव होता बच्चों, भारत के प्रधानमंत्री बनने के लिए विधानसभा का जो चुनाव होता बच्चों, किसी भी राज्य में क्या मुख्यमंत्री बनने के लिए जो चुनाव होता है, तो दोनों चुनाव में तो लोकसभा और साथ साथ बच्चों विधानसभा में जो कांग्रेस को भारी भरकम से क्या हुई थी, जीत हुई थी। कब बच्चों, प्रथम आम चुनाव में। आपको ध्यान रखना बच्चों त्रावणकोर जो कोचिन है आज केरल एक का हिस्सा, बोलना चाह रहा जो त्रावणकोर एक जगह है, पूरा नाम है जो त्रावणकोर कोचिन, जो आज वर्तमान समय में जो केरल का हिस्सा है। साथ साथ बच्चों मद्रास हो गया उड़ीसा को छोड़कर, तीन जगह को छोड़कर बच्चों कोचिन, पूरा नाम आपको ध्यान रखना त्रावणकोर जो वर्तमान समय में बच्चों केरल का हिस्सा है, साथ साथ मद्रास हो गया बच्चों उड़ीसा को छोड़कर। कांग्रेस ने सभी राज्यों में ज़्यादा सीटों पे क्या की थी, जीत दर्ज की थी, तीन को छोड़कर। कौन कौन सा बच्चों, तो त्रावणकोर जो कि क्या कोचिन है वर्तमान समय में जो केरल का हिस्सा है, साथ साथ मद्रास हो गया उड़ीसा को छोड़कर, तीन जगह को छोड़कर बच्चों कोचिन हो गया, मद्रास हो गया, उड़ीसा को छोड़कर जो कांग्रेस ने सभी राज्यों में ज़्यादा सीटों पर क्या की थी, जीत दर्ज की थी। से लाइन को समझना बच्चों, बोलना चाह रहा त्रावणकोर कोचिंग आज जो केरल का हिस्सा है, मद्रास और उड़ीसा को छोड़कर, मद्रास, उड़ीसा और त्रावणकोर जो वर्तमान समय में केरल का हिस्सा है, इसको छोड़कर कांग्रेस ने सभी राज्यों में ज़्यादा सीटों पे क्या की, जीत दर्ज की। यहाँ पे कांग्रेस की सरकार नहीं बनी थी। कहाँ कहाँ पे कांग्रेस की सरकार नहीं बनी थी? त्रावणकोर जो वर्तमान समय में केरल का हिस्सा है, मद्रास और उड़ीसा को छोड़कर जितने सारे राज्य बच्चों, सभी राज्यों में कांग्रेस की सरकार बनी, लेकिन यहाँ पे कांग्रेस की सरकार नहीं बनी। तथा पूरे देश में कांग्रेस पार्टी का शासन क्या हो गया, कायम हो गया। पूरे जो देश में बच्चों कांग्रेस पार्टी का जो क्या हुआ, शासन कायम हो गया। और पहले आम चुनाव के बाद नेहरू जी क्या बने थे, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री बने थे। प्रथम जब आम चुनाव हुआ बच्चों, प्रथम आम चुनाव के बाद जो भारत के प्रथम जो प्रधानमंत्री बने थे बच्चों, जो कौन बने थे, जवाहरलाल नेहरू बने थे। दूसरा आम चुनाव को ध्यान रखना बच्चों 1957 में होता। दूसरा जो आम चुनाव हुआ था कब हुआ था बच्चों, 1957 में। और जो तीसरा जो आम चुनाव हुआ था बच्चों 1962 में। आपको क्या करना, सिंपली पाँच साल क्या कर देना, ऐड कर देना। और इनमें भी कांग्रेस की क्या हुई थी, जीत हुई थी। 1952 में भी बच्चों कांग्रेस की सरकार बनी थी, 1957 में भी बनी थी। साथ साथ जो तीसरा आम चुनाव हुआ था 1962 में, इसमें भी क्या बनी थी बच्चों, कांग्रेस की जीत हुई थी। कांग्रेस को 1957, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है बच्चों, कांग्रेस को 1957 में केरल के आम चुनाव में बहुमत नहीं मिला था। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है बच्चों। दूसरा जो आम चुनाव हुआ था, कांग्रेस को 1957 में केरल के आम चुनाव जो हुआ था उसमें बहुमत नहीं मिला था। वहां पे भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की अगुवाई में वहां पे गठबंधन सरकार बनी थी। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है बच्चों, कांग्रेस को 1957 में केरल का जो आम चुनाव जो हुआ था वहां पे कांग्रेस को बहुमत नहीं मिली थी। वहां पे किसको बहुमत मिली थी बच्चों, तो ध्यान रखना वहां पे बहुमत मिली थी भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की अगुवाई में वहां पे गठबंधन सरकार बनी थी। तो 1957 बच्चों जो दूसरा जो आम चुनाव हुआ था कहाँ पे, केरल में, वहां पे कांग्रेस को जीत नहीं हुई थी। वहां पे जो जीत हुई थी बच्चों भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की अगुवाई में वहां पे क्या बनी थी, गठबंधन सरकार बनी थी। क्वेश्चन नंबर एट में बच्चों गिवन है, प्रथम तीन चुनाव में कांग्रेस का प्रभुत्व का कारण बताना। प्रथम जो तीन चुनाव में जो कांग्रेस का जो प्रभुत्व है उस प्रभुत्व के कारण के बारे में क्या करना इस क्वेश्चन में बताना। तो बारी बारी से सभी कारण को पढ़ेंगे बच्चों। देश की सबसे बड़ी पार्टी और साथ साथ क्या बच्चों जो कांग्रेस थी वह पुरानी पार्टी। पहला रीजन बताएंगे बच्चों, देश के सबसे बड़ी पार्टी है, साथ साथ क्या बच्चों सबसे पुरानी पार्टी क्या है, कांग्रेस है। अगर पेपर में पूछेगा बच्चों भारतीय कांग्रेस का जो स्थापना हुआ था 1885 में हुआ था। कब हुआ था बच्चों, 1885 में। कहाँ पे हुआ था बच्चों, तो आपको ध्यान रखना मुंबई में हुआ था। कहाँ पे हुआ था बच्चों, मुंबई में। उस समय मुंबई नाम नहीं था, उस समय बम्बई नाम था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अगर स्थापना पूछेगा कब हुआ था, 1885 में। कहाँ पे हुआ था, मुंबई में हुआ था। तो देश के सबसे बड़ी पार्टी थी, साथ साथ क्या बच्चों सबसे पुरानी पार्टी है।
दूसरा ध्यान रखना बच्चों, सबसे मजबूत संगठन है जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो पार्टी बच्चों सबसे क्या मजबूत संगठन है। दूसरा आपको रीजन बताना है। तीसरा रीजन बताना, सबसे लोकप्रिय नेता इसमें क्या है शामिल है। सबसे बच्चों जो लोकप्रिय जो नेता है इसी कांग्रेस पार्टी में क्या है शामिल है। और नेक्स्ट पॉइंट, आज़ादी को जो विरासत हासिल है, आज़ादी आज़ादी की विरासत हासिल मिली है। जो भी आज़ादी जो भारत को मिला हुआ बच्चों किसके वजह से मिला हुआ, वह मिला बच्चों कांग्रेस पार्टी की वजह से मिला हुआ। नेक्स्ट पॉइंट बच्चों, सभी वर्गों का समर्थन है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो पार्टी बच्चों उसमें सभी जितने सारे जो वर्ग है उसमें जैसे जो अमीर है, गरीब है, सभी वर्गों का क्या बच्चों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का क्या है समर्थन है। नेहरू जी जैसे करिश्माई नेता इसमें शामिल है। नेहरू जी हो गए बच्चों, नेहरू जी जैसे या लाल बहादुर शास्त्री जैसे नेता इसके अंदर क्या है शामिल है। सबको साथ लेकर ये लोग क्या करते थे, चलने की प्रकृति रखते थे। नेहरू जी जैसे बच्चों इसमें क्या है कांग्रेस पार्टी के करिश्माई नेता है, इसमें क्या है शामिल है। इसके साथ साथ अब एक और एग्जाम्पल दे सकते हैं, लाल बहादुर शास्त्री सभी को क्या करते थे साथ लेकर चलने की क्या करते थे वे लोग प्रकृति को निभाते थे। इतने सारे बच्चों जो रीजन है जिसके कारण से प्रथम तीन चुनाव में कांग्रेस को भारी भरकम से क्या हुई थी, जीत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, क्वेश्चन नंबर नाइन पेपर के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों। क्वेश्चन नंबर नाइन में लिखा 1957 में केरल में कम्युनिस्ट पार्टी की जो जीत हुई थी इसके बारे में क्या करना है इस क्वेश्चन में पढ़ना है। तो 1957 बच्चों जो दूसरा जो आम चुनाव हुआ था वही बोलना चाह रहा है 1957 में कांग्रेस पार्टी को केरल में क्या मिली थी, हार मिली थी। 1957 बच्चों कांग्रेस पार्टी को केरल में क्या मिली थी, हार मिली थी। और 1957 के मार्च महीने में जो विधानसभा का जो चुनाव हुआ उसमें कम्युनिस्ट पार्टी केरल की विधानसभा के लिए सबसे ज़्यादा इसमें सीट मिली थी। बोलना चाह रहा बच्चों 1957 के मार्च महीने में जो भी विधानसभा का जो चुनाव हुआ उसमें कम्युनिस्ट पार्टी को केरल में विधानसभा का जो चुनाव हुआ सबसे ज़्यादा उसमें क्या मिली, सीट मिली। किसको बच्चों, कम्युनिस्ट पार्टी को। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है बच्चों, बोलना चाह रहा है 1957 के मार्च महीने में जो बच्चों विधानसभा का जो चुनाव हुआ किसके लिए विधानसभा का चुनाव हुआ था बच्चों, सीएम के लिए। 1957 के मार्च महीने में बच्चों जो भी विधानसभा का जो चुनाव हुआ उसमें कम्युनिस्ट पार्टी को केरल में विधानसभा के लिए सबसे ज्यादा इसको क्या मिला, सीट मिला। किस बच्चों, विधानसभा के चुनाव में। विधानसभा का चुनाव किस पर्पज के लिए होता है बच्चों, तो आपको ध्यान रखना सीएम बनने के लिए होता है। नेक्स्ट पॉइंट बच्चों, कम्युनिस्ट पार्टी को कुल 126 में से 60 सीटें हासिल हुई थी। कम्युनिस्ट पार्टी को बच्चों टोटल जो सीट था विधानसभा का बच्चों 126 था, जिसमें से 60 जो मिला था किसको मिला था बच्चों, कम्युनिस्ट पार्टी को हासिल हुई थी। और पाँच स्वतंत्र उम्मीदवार, स्वतंत्र का मतलब जो निर्दलीय जो उम्मीदवार का भी क्या मिले, कम्युनिस्ट पार्टी को समर्थन प्राप्त हो गया। तो टोटल कितना हो गया बच्चों, पैंसठ हो गया। जो गठबंधन सरकार बन गया, साठ तो किसके थे बच्चों, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के थे, लेकिन पांच क्या थे बच्चों, निर्दलीय पार्टी ने क्या कर दिया, समर्थन दे दिया, जिसके कारण से विधानसभा का जो चुनाव 1957 मार्च में हुआ था वहां पे क्या हो गया बच्चों, गठबंधन की सरकार बनी और कांग्रेस की सरकार वहां पे नहीं बनी। तो राज्यपाल ने कम्युनिस्ट विधायक दल के नेता जिनका नाम आपको ध्यान रखना ई एम एस नंबूदरीपाद को सरकार बनाने का न्योता दिया। बहुत इंपॉर्टेंट है। राज्यपाल ने बच्चों कम्युनिस्ट पार्टी विधायक दल के जो नेता थे, इनका नाम आपको ध्यान रखना, ई एम एस नंबूदरीपाद को सरकार बनाने का, नंबूदरीपाद को सरकार बनाने का क्या दिया, न्योता दिया। दुनिया में यह पहला अवसर था जब कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार लोकतांत्रिक चुनाव के जरिए हुआ। बोलना चाह रहा दुनिया में बच्चों यह पहला अवसर था, पहला मौका था जब कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार बच्चों एक लोकतांत्रिक चुनाव के द्वारा बना। कब? 1957 में कहाँ पे बना था बच्चों? तो केरल में बना था। और उस समय बच्चों जो सीएम बनने का जो न्योता जो दिया गया, किसको दिया गया? तो नंबूदरीपाद को सरकार बनाने का क्या मिला था, न्योता मिला था। कब बच्चों? 1957 के मार्च महीने में। नेक्स्ट पॉइंट बच्चों, केरल में सत्ता से बेदखल होने पर कांग्रेस पार्टी ने निर्वाचित सरकार के खिलाफ मुक्ति संघर्ष छेड़ दिया। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है बच्चों, लाइन का मीनिंग समझाते हैं, क्योंकि सारे बच्चों जो राज्य में कांग्रेस की सरकार थी, सिर्फ किसको, केरल को छोड़कर। तो बोलना चाह रहा केरल में सत्ता से जब बेदखल हो गया, कौन बच्चों, कांग्रेस जब बेदखल हो गया, तो निर्वाचित जो भी सरकार है बच्चों, जो कम्युनिस्ट पार्टी की जो सरकार है, उसके खिलाफ उन्होंने क्या कर दिया, मुक्ति संघर्ष छेड़ दिया। किसने बच्चों, कांग्रेस ने। उसका 1959 में केंद्र की कांग्रेस सरकार ने, केंद्र में बच्चों तो कांग्रेस का सरकार थी, सिर्फ बच्चों बहुत सारे राज्य में क्या था, कांग्रेस की ही सरकार था, लेकिन केरल में बच्चों कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार बन गई थी, जिसके कारण से जो बच्चों केंद्र में तो कांग्रेस की सरकार थे, इन्होंने क्या कर दिया, निर्वाचित सरकार बच्चों जो जो कम्युनिस्ट पार्टी की जो सरकार केरल में था उसके खिलाफ उन्होंने क्या कर दिया, मुक्ति संघर्ष छेड़ दिया, जिसके कारण से 1959 में केंद्र की जो सरकार थी कांग्रेस सरकार ने संविधान के थ्री फिफ्थ के अंतर्गत केरल की कम्युनिस्ट पार्टी सरकार को क्या कर दिया, बर्खास्त कर दिया। क्योंकि वहां पे लग गया बच्चों में क्या लगा दिया बच्चों, वहां पे लगा दिया राष्ट्रपति शासन को लागू कर दिया। तो 356 में क्या बच्चों, राष्ट्रपति शासन लागू करने का क्या है अधिकार होता है, लेकिन किसके कहने पे बच्चों, राष्ट्रपति के कहने पे ऐसा होता है कि किसी भी राज्य का अगर जो जो सीएम होता है बच्चों अगर अच्छे से काम नहीं करता है तो राज्यपाल के अनुमति पे क्या करता है, उस राज्य में क्या लग जाता है बच्चों, राष्ट्रपति शासन लागू हो जाता है। किस आर्टिकल में यह बात लिखा बच्चों, 356 में यह बात लिखा गया। तो वही बोलना चाह रहा है 1959 में केंद्र की जो कांग्रेस सरकार ने संविधान के अनुच्छेद 356 के अंतर्गत केरल की जो कम्युनिस्ट जो सरकार को बर्खास्त कर दिया। यहाँ पे क्या लग गया बच्चों, यहाँ पे लग गया बच्चों, बच्चों 1959 में क्या लग गया, वहां पे लग गया बच्चों राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया। किसके तहत बच्चों, अनुच्छेद 356 के तहत। क्योंकि मेन रीजन का थे सभी जो राज था बच्चों, सभी राज्य में कांग्रेस की पार्टी में बच्चों कांग्रेस पार्टी की सरकार बनी थी, सिर्फ केरल में नहीं बनी थी, जिसके कारण से बच्चों जो केंद्र की जो कांग्रेस सरकार ने संविधान के अनुच्छेद 356 के अंतर्गत वहां पे क्या लगा दिया बच्चों, राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया। और राष्ट्रपति जब शासन लागू हो जाता है तो वहां का सीएम का कोई भी अधिकार नहीं होता, सारा का सारा पावर कहाँ चला जाता है बच्चों, केंद्र में चला जाता। मेन रीजन था कि सभी राज्य में बच्चों किसकी सरकार थी, कांग्रेस की सरकार थी, और सिर्फ केरल राज्य ऐसा था जहां पे क्या था बच्चों, कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार थी, जिसके कारण से में जो कांग्रेस की सरकार ने इस जो अनुच्छेद 356 में जो पावर दिया गया उस पावर का क्या कर दिया, मिस यूज कर दिया। मिस यूज मतलब गलत तरीके से क्या कर दिया, यूज कर दिया, जिसके कारण से वहां पे केरल में क्या लगे बच्चों, राष्ट्रपति शासन लागू हो। राष्ट्रपति शासन तब लागू हो जाता है बच्चों, ध्यान से समझना, राष्ट्रपति शासन तब लागू हो जाता है किसी भी राज्य का जो सीएम होता अगर अच्छे से काम नहीं करता तो राज्यपाल, राज्यपाल के कहने पे क्या हो जाता, उस राज्य में क्या लग जाता बच्चों, राष्ट्रपति शासन लागू हो जाता है। लेकिन यहाँ पे राज्यपाल के कहने पे शासन नहीं लागू हुआ था। यहाँ पे जो मेन रीजन था कि सभी राज्य में बच्चों कांग्रेस की सरकार थी, सिर्फ केरल राज्य में कांग्रेस की सरकार नहीं थी, जिसके कारण कांग्रेस को बहुत ज़्यादा बुरा लगा, जिसके कारण से जो 356 जो आर्टिकल बच्चों उसका क्या कर दिया, मिसयूज कर दिया, वहाँ पर लगा दिया बच्चों क्या 356 के तहत वहाँ पर लगा दिया बच्चों राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया। राष्ट्रपति शासन में होता क्या बच्चों, राष्ट्रपति शासन किसी भी राज्य में अगर लग जाता है तो वहाँ का सीएम का कोई भी पावर नहीं होता, सारा का सारा पावर कहाँ चला जाता है, केंद्र सरकार के पास चला जाता है। तो वही बोलना चाह रहा है 1959 में केंद्र की जो कांग्रेस सरकार ने संविधान का जो अनुच्छेद 356 जिसमें होता है बच्चों राष्ट्रपति शासन लागू करने का अधिकार होता है, इसके अंतर्गत केरल की जो कम्युनिस्ट जो पार्टी की जो सरकार थी उसको क्या कर दिया, बर्खास्त कर दिया। यहाँ पहली बार बच्चों कांग्रेस ने क्या कर दिया, अपने पावर का क्या किया, मिसयूज किया। मेन रीजन यही था कि बच्चों सभी राज्य में कांग्रेस पार्टी की सरकार थी, सिर्फ केरल में कांग्रेस पार्टी की सरकार नहीं थी, जिसके कारण से कांग्रेस ने क्या कर दिया, जो 356 आर्टिकल जिस 356 जो अनुच्छेद है बच्चों उसमें लिखा क्या है कि किसी भी राज्य में अगर क्या करता है सीएम अच्छे से काम नहीं करता तो राज्यपाल के कहने पर क्या करता उस राज्य में बच्चों क्या होता है राष्ट्रपति शासन लागू हो जाता है। किस आर्टिकल में बात लिखा बच्चों, 356 के तहत लगा है, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं था बच्चों। यहाँ पे ऐसा था कि सभी राज्य में कांग्रेस पार्टी की सरकार थी लेकिन केरल में नहीं थी, जिसके कारण से कांग्रेस पार्टी ने क्या कर दिया, 356 के तहत केरल राज्य में क्या लागू कर दिया बच्चों, शासन लागू कर दिया। यह फैसला बड़ा विवाद साबित हुआ बच्चों, क्योंकि यहाँ पे कुछ दिक्कत नहीं था, यहाँ पे बस केंद्र सरकार को लग रहा था कि सभी राज्य में क्या कांग्रेस का प्रभुत्व है, सिर्फ केरल में छोड़कर, इसीलिए ने क्या कर दिया कांग्रेस पार्टी की जो कांग्रेस ने क्या कर दिया, केंद्र सरकार ने क्या कर दिया, केरल राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया। तो यही बोलना चाह रहे, यह फैसला बड़ा विवाद साबित हुआ। संविधान में आपातकालीन शक्तियों का दुरुपयोग पहले उदाहरण के रूप में यह फैसले को बार-बार उपयोग किया गया। इनका मीनिंग समझना, यह फैसला बड़ा विवाद साबित हुआ। संविधान में जो आपातकालीन जो शक्तियां का दुरुपयोग के पहले उदाहरण के रूप में यह फैसला बार-बार उपयोग में किया गया। बचे हुए क्वेश्चन को बच्चों नेक्स्ट पार्ट में लेकर आएंगे। अगर बच्चों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूलें। कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। Thank you.